जय हिंद दोस्तों, online learning steno channel में आप सभी का स्वागत है। 90 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation शुरू होगी थोड़ी ही देर बाद। स्टार्ट। मणिपुर अब एक जटिल दौर में पहुंच गया है। वहां फैली हिंसा को रोकने में ना तो केंद्र सरकार सफल हो पा रही है और ना राज्य सरकार। दोनों ने वहां के नागरिकों को जैसे अपने हाल पर छोड़ दिया है। वहां गृह युद्ध जैसे हालात हैं। अब तो यही लगता है कि वहां के लोग ही इस समस्या से पार पाने का कोई रास्ता निकालेंगे। एक महीने से ऊपर हो गया वहां हिंसा भड़के। इस बीच वहां के मैतई और कुकी समुदाय के लोग दिल्ली आकर हिंसा रोकने की गुहार लगा गए। कई नामचीन हस्तियां मणिपुर के हालात पर गंभीर चिंता जता चुके और जता रहे हैं, मगर स्थिति काबू में नहीं आ पा रही है। रह रहकर हिंसा भड़क उठती है, लोग मारे जाते हैं, उनके घर जला दिए जाते हैं। आंकड़ों के मुताबिक अब तक 100 से ऊपर लोग मारे जा चुके हैं। 50,000 से अधिक लोगों को अपना ठौर ठिकाना छोड़कर दूसरी जगहों पर शरण लेनी पड़ी है। हालांकि कुछ दिनों पहले केंद्रीय गृह मंत्री वहां गए और हिंसा पर उतरे लोगों से शांति का रास्ता अख्तियार करने की अपील कर आए, मगर उसका कोई असर नहीं हुआ। तब से कई हिंसक घटनाएं हो चुकी हैं। अब तो वहां मंत्री और सांसद भी सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे। कम से कम 3 मंत्रियों के घर जला दिए गए। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उपद्रवी तत्वों के सामने किस कदर सुरक्षा बल निस्सहाय है। महीना भर पहले जब हिंसा भड़की थी, तब उसे बेकाबू होते देख उपद्रवियों को देखते ही गोली मार देने का आदेश दिया गया। तब करीब 10 दिन तक हिंसक घटनाएं रुकी रही, मगर फिर भड़की तो भयानक रूप ही लेती गई। वहां के शस्त्रागार से 2400 अत्याधुनिक हथियार और भारी मात्रा में गोली बारूद उपद्रवियों ने लूट लिए, जिसका उपयोग हिंसा के लिए किया जाने लगा। गृह मंत्री ने अपील की थी कि वे हथियार वापस कर दे, मगर अभी तक इसका भी ब्यौरा नहीं मिला है कि कितने हथियार वापस आए। विपक्षी दल खुलकर आरोप लगा रहे हैं कि सरकार खुद कुछ चरमपंथी समूहों को प्रोत्साहन दे रही है। इसके कुछ प्रमाण भी पेश करने के प्रयास किए गए, मगर ना तो इस पर सरकार की तरफ से कोई प्रतिक्रिया आई और ना हिंसा को रोकने का कोई व्यवहारिक उपाय निकाला गया। असम के मुख्यमंत्री को कुकी और मैताई समुदाय के बीच समझौता कराने की जिम्मेदारी सौंपी गई, मगर उसे दोनों समुदायों ने अस्वीकार कर दिया। राज्यपाल की अगुवाई में एक शांति समिति गठित की गई, मगर उसका भी कोई प्रभाव नजर नहीं आता। मणिपुर को लेकर बहुत सारे लोगों के मन में यह रहस्य बना हुआ है कि आखिर सरकारें हिंसा को रोकने में कामयाब क्यों नहीं हो रही है या कोई ऐसा रास्ता अख्तियार करती क्यों नज़र नहीं आ रही है जिससे वहाँ शांति बहाली हो। स्टॉप। दोस्तों, आपको हमारी डिक्टेशन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दें। दोस्तों, डिक्टेशन का मैटर और सभी इसकी डिफ़िकल्ट आउटलाइन आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर भी दे दी जाएगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां से जुड़कर डिक्टेशन का मैटर और सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन पा सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।